पी फॉर हो रहा है सभी के गर में हो रहा है इसका मतलब आपके बच्चे नॉर्मल है बच्छा सारी टीच टेस्ट करके देखना चाहता है उसके बाद वो जज़ करेंगा कि ये बराबर है और कितने तो मराटी इंडस्ट्री और कोई फिल्म इंडस्ट्री के डॉक्टर लोग देख लो एक्टर है और नाम के पेचे डॉक्तर है कोई भी उठाけて देख लो आगर डॉक्टर बनना था तो एक्टर काहिको बने पिर एक्टर बनना थटो क्यों देखो ना अप concentric by अग्वर चले जाते क्योंकि उनको बाद में रियलाज होता कि आर मेरे अंदर ये टेलेंट था मेरे तो उसके passion के accordingly हमें काम करना पड़ेगा अब कैसे काम करेंगे तो अभी मान लोग कि सबोज हमारा 5th, 6th standard में हमारा बच्चा है कितने लोगों का बच्चा 5th, 6th standard में है चाफी लोगों के तो अभी क्या करेंगे बच्चे का सही जो समय है यही समय है अभी से उसको जो interest है उसके accordingly जो profession होते न वो सारी चीज़े हमें क्या करनी है उसे बतानी है 10th तक जाने तक 10th तक जाने तक उसे पता होना चाहिए at least 40 profession कि CA करेगा तो क्या होगा actor होगा तो क्या होगा यह होगा तो क्या होगा तो इतने जीदों में क्या करना है आपको सिर्फ 40 profession के नाम या फिर वो प्रोपेशन में क्या हो सकता है यह सारी चीज़े बच्चों को बतानी है मान लो क्या करेंगे कोई आपका फ्रेंड होगा सायद CA है तो अपने बच्चों को क्या करना है वो CA के बाज बेजना है दो दिम कि देख बटा CA profession में होता क्या है ओके वो बच्चा जाएगा फ्रे में सिकेगा वा बेटेगा फाइल इदर की उदर करेगा क्या होता है उसे सब क्या होता है हम अभी एक बच्चा मेरे पास आया था MRF का ब्रैंड है सब बड़े बड़े ब्रैंड उसके नाम से चलते है तो मुझे वो क्रिकेटर ही बनना है बहुत बड़ा मैंने करा ठीक है बटा एक काम कर थोड़ा तू बहार रूख अफ्स के बाहर रुक मैं थोड़ा ममी पापा से बात करता हूँ फिर हम बात करेंगे बच्चा दस मिट बहार रुका फिर अंदर आया मैं लो क्या हो बेटा ने बोले अंकल बहुत धूप है अच्छा ठीक है बोले काम कर और पाँच मीट में थोड़ा बात करता हूं उसके बाद में तरे से बात करूँगा तो बच्छा फिर बाहर गया और पाँच मिट भी ने रुखा तीन मिट भी आपिस आगे मुला क्या करी है ब्रैंड दिक रहे है लेकिन उनकी मेहनत नहीं दिक रहे अर बच्चे आज कर क्या करा है इस सब चमक धंब के पीछे भाग रहे है मेहनत को नहीं समझ पा रहे इसलिए उनको क्या करना है फिफ्त के बाद मैं 11गंटा दिन में जो कुछ भी आपके फ्रेंड होगे इस एक IT इंजिनेर बनने का प्रोफेशन, मतलब पैसा IT में बहुत मिलता है, लेकिन उसको बारा घंटा बेट के काम करना पड़ता है, उसकी कैपसिटी है क्या, उसकी पैसे ने लग रहा है, कि ये करू, इसमें पैसा मिलेगा, उसमें आम भी कहतें कि इंजिनेर बन, डाक्टर बन क्यों, तो पैसा है, तो खाली पैसे के पिछे भागेता है, तो quality का काम नहीं होगा, quality काम चाहिए तो अच्छा काम करेगा बतलब कहते हैं ना जैसे 3Date में बता गया कि काबिल बनो काबिल बनो काबिलत की पीछे मत बागो काबिल बनोगे काबिलत आपके पीछे भागते आएगी automatic पैसा शौरत इज़त सब कुछ मिलेगी तो उसके लिए क्या करना है उसके जो passion है उस passion को हम क्या करेंगे हमारा एक group बनाएगे आपका जो भी group होगा जो भी parents है वाट्सप गुरूप होगा शायद आपके स्कूल का कोई तो उसके अंदर दाल दें कि कोण engineer है कोण doctor है कोण क्या है और अपने बच्चों को एक्सेंज करें, वहाँ भेजें, और उनको वो नॉलेज क्या होती हो बताएं, टीचर होने के बाद क्या होगा, तो वो 10th होने तक अटलेस उसको 30-40 प्रोपेशन पता चलेगे, वो खुद का डिसिजिजन ले पाएगा, कि मैं आर्स लू, साइंस फिर भी उन्होंने वो साइड, डॉक्टर इंजिरी को नहीं गए, उन्होंने एमपी सुपी सिख पढ़ाएं कि आज डीजी ए कोलापूर के, हलो, तो उसी तरह के से आप उसका जो पैशन, उनको पिच्चर क्लेर होना चाहिए, यह मैं क्यों क्लेर बता रहा हूँ, यह बा जो बच्चा बच्चपन में इंटरेस्ट दिखा राता तो उसे रोक रहत है, यह नहीं करने का, वो नहीं करने का, पढ़ाई कर, पढ़ाई कर, अभी 10th हो गया तो कहते कि नहीं, हम चाहते हैं बच्चे को जो इंटरेस्ट है, वो बूग करे, हम पैसे पुराने के लिए त तो इस तरीके से अगर आप चार-पास साल अगर उसको किसी के बास बेजोगे, थोड़ा प्रैक्टिस करेगा, थोड़ा सीखेगा, अलग-अलग फिल्ड का नॉलेज लेगा, तो उसका ब्रेंड नॉलेज डेवलप होगा और उसका खुद का पैशन या फिर खुद की चौ कर सकते हो, तो आरी सबको बात समझे में, तो करेंगे सब लोग इसी तरी से से, very good.